अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात Zulekhas Kitchen से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सी पेपर चिकन जो बाज़ार से यानी रेस्टोरेंट से ज़्यादा बेटर बनती है और घर के हाजिर मसालों से सॉसेस से झटपट बन जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बढ़िया सी चिकन की रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पेपर चिकन मज़ेदार सी बनाते हैं। चलिए यहाँ पर आपने लेनी है आधा किलो चिकन बोनलेस। मैंने थाई पोर्शन लिया, ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं, चर्बी निकाल लीजिए और लंबा लंबा पतले पतले स्ट्रिप्स कर लीजिए। अच्छा, थाई पोर्शन के पतले पतले लंबे स्ट्रिप्स करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन अगर आप ब्रेस्ट पोर्शन ले रहे हैं तो उसके बराबर से हो जाएंगे। अब मैंने लमसम कर लिया है। अब उसे दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए छन्नी के ऊपर साइड पर रख दीजिएगा। जब अच्छा कम्प्लीटली नितर जाए, पानी निकल जाए चिकन में से, तो अब इसे एक प्याली में डाल दीजिए। चुटकी भर नमक डाल दीजिए, आधा छोटे चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, लेकिन घर पर पीस कर डालिएगा दरदरी सी, और आधा छोटे चाय का चम्मच हरी ग्रीन चिली सॉस, ग्रीन ना हो तो रेड डाल सकते हैं चिली सॉस, दो छोटे चाय के चम्मच सोया सॉस, ये डार्क वाला है, आप चाहे तो लाइट वाला भी डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैं डाल देती हूँ डेढ़ टेबल स्पून भरकर कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्न स्टार्च। बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को डालकर मिक्स कर लीजिए। साइड पर फ्राई पैन का चूल्हा चालू कर दीजिए और उसमें थोड़ा सा तेल डाल दीजिए। तेल अच्छा गर्म हो जाए तो इसमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर चिकन जो साइड पर रखी है वो सारी डाल दीजिए। अच्छा, मैंने मैरिनेट नहीं किया जैसे आपने देखा, आप चाहें तो मैरिनेट करने पंद्रह बीस मिनट के लिए ढक कर फ्रिज में मैरिनेट करने रख दीजिएगा। चलिए चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए और मीडियम आंच करने के बाद इसे पकने दीजिए आधा एक मिनट तक। जब आधा एक मिनट हो जाए तो पलट दीजिए और उलट पलट करते हुए तकरीबन आठ नौ मिनट तक पका लीजिए, या तब तक पकाएं जब तक चिकन पूरी तरीके से गल नहीं जाती। आठ नौ मिनट के अंदर तो पतले पतले स्ट्रिप्स हैं, आराम से चिकन गल जाएगी। कॉर्न स्टार्च यानी कि कॉर्नफ्लावर की वजह से हल्के हल्के आप देख सकते हैं क्रिस्पी भी हुए हैं बढ़िया से, एकदम ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करने, बस पक गए हैं। आठ नौ मिनट हो चुके हैं, चूल्हा मैंने कर दिया बंद। अब हम एक सॉस बना लेते हैं। टू टेबलस्पून ऑयस्टर सॉस एक प्याली के अंदर डाल दीजिए। टू टेबलस्पून टमाटर सॉस यानी कि टमाटर केचप वो भी डाल दीजिए। यहाँ पर बैलेंस करने के लिए मैंने दो छोटे चाय के चम्मच शक्कर के डाले हैं, अब कम आप डाल सकते हैं शक्कर। और एक छोटे चाय का चम्मच दरदरा पीसा हुआ काली मिर्चों का पाउडर, दो छोटे चाय के चम्मच डार्क सोया सॉस और तीन चार टेबलस्पून जितना पानी डालकर बहुत अच्छे से मिक्स कर कर इसे साइड पर रख दीजिए। अब हम आगे की प्रिपरेशन यानी कि सॉस बना लेते हैं।
जैसे आपने देखा मेरा फ्राई पैन जिसमें मैंने चिकन फ्राई किया था वो डीप नहीं है, गहरा नहीं है उतना, साइड्स के वो बहुत छोटे-छोटे हैं, तो मैं उसमें सॉस बना नहीं पाऊँगी, इसके लिए मैंने दूसरी पतीली ली है। लेकिन आप चाहें तो आप वही फ्राई पैन ले लीजिए, चिकन सारी बाहर निकाल के तेल हो तो वो तेल के अंदर और थोड़ा एक्स्ट्रा तेल डाल दीजिए। यहाँ पर मैंने फ्रेशली तेल डाला है और दो छोटे चाय के चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन डाल दीजिए, डेढ़ छोटे चाय का चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक और एक हरी मिर्ची को मैंने साइडवेज काट कर डाला है। अब हरी मिर्ची आपके हिसाब से आप जितना डालना चाहें दो भी डाल सकते हैं बारीक कटी हुई। अब इसे मिक्स करके इसे बार-बार चलाते हुए एक मिनट तक फ्राई कर लीजिए। जब फ्राई हो जाए तो यहाँ पर मैं एक बड़ी साइज़ की प्याज को मैंने मोटा-मोटा काट लिया है, वो मैं डाल देती हूँ। आप चाहें तो मीडियम साइज़ की प्याज डाल सकते हैं और इसे भी डालकर आधे पौने मिनट तक फ्राई कर लीजिए। जब आधा पौना मिनट हो जाए तो जो शिमला मिर्च हमने साइड पर रखी है, मैंने दो टाइप की शिमला मिर्च ली है, लाल और हरी, ये दोनों मैं डाल देती हूँ। मैंने मोटा-मोटा काटा है, आप देख सकते हैं सारी चीज़ें क्यूब शेप में कटी हुई है। इसे भी डालकर सिर्फ मैं 10 सेकंड के लिए ही फ्राई की हूँ। चूल्हा मैंने कर दिया स्लो आंच अभी फ़िलहाल। और ये जो साइड पर हमने सॉस रखे थे, है ना, वो सारा इसके अंदर डाल दीजिए, ऐसे चला लीजिए, चूल्हे को कर दीजिए मीडियम आंच और इसे थोड़ा सा पकने दीजिए, हल्का उबाल आ जाने दीजिए हमारे ये सॉसेस के अंदर। जब अच्छा खासा उबाल आ जाता है तो मैंने यहाँ पर साइड पर वन फोर्थ कप पानी को जिसमें सॉसेस रखे थे उसी में ही चलाकर मैं इसमें डाल देती हूँ। चूल्हा मीडियम पर ही रहने दीजिए और इसमें अच्छा खासा उबाल आ जाने दीजिए। काली मिर्चों का पाउडर मुझे मैंने अभी टेस्ट किया, मुझे कम लग रहा है तो यहाँ पर मैंने आधा छोटे चाय का चम्मच और डाला है। अब आपने देखा कि नमक तो मैंने डाला ही नहीं है, नहीं डालना है क्योंकि सोया सॉस में नमक होता है और बहुत ज़्यादा नमक है। तो अब इसका जब उबाल थोड़ा-थोड़ा आने लगे और अच्छा खासा उबाल आ जाए तो चिकन को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर सारी चिकन डाल दीजिए और इसे भी डालकर चला लीजिए और मीडियम आंच पर इसे मिक्स कर लीजिए, अच्छे से मिक्स कीजिए। तब तक इन्हें पकाएं जब तक है ना अच्छे से ये आपको कंसिस्टेंसी जितनी चाहिए। अब ये टोटली आपके ऊपर है, आपको चावलों के साथ खानी है उस हिसाब से कंसिस्टेंसी रखिए, यानी कि फ्राइड राइस के साथ। अब मैं एज अ साइड डिश यानी कि स्टार्टर सर्व कर रही हूँ तो मैं इसे थोड़ा सा और पका लेती हूँ। चूल्हा मीडियम पर ही है, अच्छा खासा पक जाता है, हल्का थिक हो जाता है तो मैं चूल्हे को कर देती हूँ बंद। इसमें थोड़ा सा बारीक कटे हुए स्प्रिंग ऑनियंस की यानी कि हरी प्याज की पत्ती थोड़ी सी डाल दीजिए बारीक कटी हुई और चूल्हे को कर दीजिए बंद। अब ये कंसिस्टेंसी मैं थोड़ी ठीक रख रही हूँ, आप आपके हिसाब से अपने स्वाद अनुसार रख सकते हैं। मैंने कर दिया चूल्हा बंद और ये बन गई हमारी बढ़िया सी डिलीशियस मज़ेदार सी रेसिपी जिसका नाम है पेपर चिकन। आप इसे पेपर गार्लिक चिकन भी कह सकते हैं। तो अब इसे आप एक प्लेट में या सर्विंग बाउल में निकालें और गर्मा गर्म सर्व करें। डालने के टाइम पे थोड़े से स्प्रिंग ऑनियंस यानी कि हरी प्याज की पत्ती ज़रूर डालिएगा।
इस रेसिपी में स्पाइस अपने हिसाब से एडजस्ट कीजिए। अब आप कहेंगे स्पाइस कौन सा जुलेखा, तो यानी कि जो काली मिर्च डाल रहे हैं, जो मेन इंग्रेडिएंट है वो अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। मैंने डेढ़ छोटा चाय का चम्मच डाला है, आप उससे ज़्यादा या कम भी कर सकते हैं। मैंने शक्कर दो छोटी चाय की चम्मच डाली है क्योंकि जो ऑयस्टर सॉस है, टमाटर सॉस है और जो सोया सॉस है, इन सबको बैलेंस करने के लिए। लेकिन अगर आपको चाहिए तो आप जो शक्कर है उसे भी आप एक या डेढ़ छोटा चाय का चम्मच कर सकते हैं। नमक आपने देखा मैंने डाला ही नहीं क्योंकि ज़रूरत लगी ही नहीं, बट अगर आपको लगे तो आप बेशक डाल सकते हैं। तो है ना मज़ेदार सी रेसिपी। अगर आप ये रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, एक लाइक तो बनता है। और इससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक्स फॉरवर्ड ज़रूर कीजिएगा, भूलिएगा मत। और फिर हाँ, फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।